C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तक Saamajik Evam Rajneetik Jeevan-1। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय 9, जिसका शीर्षक है Shehari Kshetra Mein Aajeevika, पृष्ठ 88 से पृष्ठ 99 तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय 9, Shehari Kshetra Mein Aajeevika, पृष्ठ 88। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक शहर के अलग-अलग इलाकों के दृश्य दिखाए गए हैं और फिर आपसे बाईं ओर के एक बक्से में कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। इस चित्र में आप क्या देख रहे हैं? आप पहले ही ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के कार्यों के बारे में पढ़ चुके हैं। अब पिछले पाठ में दिए गए ग्रामीण क्षेत्र के कार्यों के चित्र से इस चित्र की तुलना कीजिए। शहर का एक भाग दूसरे भाग से अलग होता है। आपने इस चित्र में क्या भिन्नताएँ देखीं? पृष्ठ 89। भारत में 5000 से ज्यादा शहर हैं और 27 Mahanagar हैं। चेन्नई, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता जैसे प्रत्येक Mahanagar में 10 लाख से भी ज्यादा लोग रहते हैं और काम करते हैं। कहते हैं कि शहर में जिंदगी कभी रुकती नहीं। चलिए एक शहर में जाकर देखें कि वहां लोग क्या काम करते हैं। क्या वे Naukri करते हैं या अपने Rozgar में लगे हैं? वे अपना जीवन कैसे चलाते हैं? क्या Rozgar और कमाई के मौके समान रूप से सभी को मिलते हैं? इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें किसी बड़े शहर में रोजी रोटी कमाने के लिए सड़कों पर किए जाने वाले विभिन्न कार्यों को दिखाया गया है। सड़कों पर काम करना। ये वो शहर है जिसमें मेरी मौसेरी बहन रहती है। मैं यहां गिनी चुनी बार ही आई हूं। ये बहुत बड़ा शहर है। एक बार जब मैं यहां आई तो मेरी मौसेरी बहन मुझे घुमाने के लिए ले गई थी। हम तड़के ही घर से निकल गई थी। जैसे ही हम मुख्य सड़क की तरफ मुड़े, हमने देखा कि वहां काफी चहल-पहल थी। पृष्ठ 90।
सब्जी बेचने वाली अपनी Rehadi पर टमाटर, गाजर व खीरे को सजाने में व्यस्त थी, ताकि लोग देख सकें कि उसके पास बेचने के लिए क्या-क्या है। उसकी बगल में फुटपाथ पर एक फूल वाली बैठी थी। वो सुंदर, रंगीन व तरह-तरह के फूल बेच रही थी। हमने उससे लाल और पीला गुलाब खरीदा। सड़क के दूसरी तरफ पटरी पर एक व्यक्ति अखबार बेच रहा था और वो चारों ओर से लोगों से घिरा हुआ था। हर कोई अखबार को पढ़ना चाहता था। वहाँ से बसें जोर-जोर से हॉर्न बजाती हुई गुजर रही थीं। ऑटो रिक्शा स्कूल के बच्चों से ठसाठस भरे हुए थे। पास के पेड़ के नीचे एक मोची छोटे से टिन के बक्से से अपना सामान निकाल रहा था। वहीं सड़क के किनारे नाई अपना काम शुरू कर चुका था। उसके पास एक ग्राहक पहले से ही था जो सुबह-सुबह दाढ़ी बनवाना चाहता था। सड़क से थोड़ी दूर जाकर एक औरत ठेला गाड़ी में प्लास्टिक की बोतलें, डिब्बे, बालों की पिन वो चिमटी ले जा रही थी। वहीं पर एक दूसरा व्यक्ति घर-घर बेचने के लिए साइकिल पर सब्जियाँ ले जा रहा था। हम उस जगह पर आ गईं जहाँ रिक्शे वाले एक कतार में खड़े होकर ग्राहक का इंतजार कर रहे थे। हमने एक को बाजार जाने के लिए तय किया। बाजार वहाँ से दो किलोमीटर पर था। इस पृष्ठ पर दाईं ओर बक्से में एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में दो रिक्शे खड़े हैं और उन रिक्शों पर उन रिक्शों को चलाने वाले दो व्यक्ति सो रहे हैं। बच्चू मांझी, एक Rickshaw-Wala. मैं बिहार के एक गाँव से आया हूँ, जहाँ मैं मिस्त्री का काम करता था। मेरी बीवी और तीन बच्चे गाँव में ही रहते हैं। हमारे पास जमीन नहीं है। गाँव में मिस्त्रीगिरी का काम लगातार नहीं मिलता था। जो कमाई होती थी वो Parivar के लिए पूरी नहीं पड़ती थी। जब मैं Shehar पहुँचा तो मैंने ये पुराना रिक्शा खरीदा और इसका पैसा किस्तों में चुकाया। ये काफी साल पहले की बात है।
रोज सुबह बस स्टॉप पर पहुँच जाता हूँ और ग्राहक जहाँ भी जाना चाहे उन्हें वहाँ छोड़ देता हूँ। फिर रात को आठ नौ बजे तक रिक्शा चलाता हूँ। मैं शहर की एक कॉलोनी में आसपास करीब छह किलोमीटर तक रिक्शा चलाता हूँ। दूरी के हिसाब से हर ग्राहक मुझे दस से तीस रुपए तक देता है। जब तबीयत खराब हो जाती है, तब मैं ये काम नहीं कर पाता। उन दिनों कमाई बिल्कुल नहीं हो पाती। मैं अपने दोस्तों के साथ किराए के कमरे में रहता हूँ। वे सब पास की Factory में काम करते हैं। रोज 200 से 300 रुपए तक मेरी कमाई हो जाती है, जिसमें से 100 से 150 रुपए खाने और किराए पर खर्च हो जाते हैं। बाकी मैं परिवार के लिए बचा लेता हूँ। साल में दो तीन बार मैं अपने परिवार से मिलने गाँव जाता हूँ। जो पैसा शहर से भेजता हूँ, मेरा परिवार उसी पर जीता है। कभी कभी मेरी बीवी खेतों में मजदूरी करके थोड़ा बहुत कमा लेती है। पृष्ठ इक्यानवे। इस पृष्ठ में बाईं ओर ऊपर बक्से में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। बच्चू मांझी शहर क्यों आया था? बच्चू अपने परिवार के साथ क्यों नहीं रह सकता? किसी सब्ज़ी बेचने वाली या ठेले वाले से बात करिए और पता लगाइए कि वे अपना काम कैसे करते हैं। तैयारी, खरीदना, बेचना इत्यादि। बच्चू को एक दिन की छुट्टी लेने से पहले भी सोचना पड़ता है, क्यों? बच्चू मांझी की तरह ही शहर में कई सारे लोग सड़कों पर काम करते हैं। वे चीज़ें बेचते हैं, उनकी मरम्मत करते हैं या कोई सेवा देते हैं। वे स्वरोजगार में लगे हैं। उनको कोई दूसरा व्यक्ति Rozgar नहीं देता है, इसीलिए उन्हें अपना काम खुद ही संभालना पड़ता है। वे खुद योजना बनाते हैं कि कितना माल खरीदें और कहाँ व कैसे अपनी दुकान लगाएँ। उनकी दुकानें अस्थाई होती हैं। कभी-कभी तो टूटे फूटे गत्ते के डिब्बों या बक्सों पर कागज़ फैलाकर दुकान बन जाती है या खंभों पर तिरपाल या प्लास्टिक चढ़ा लेते हैं।
वे अपने ठेले या सड़क की पटरी पर प्लास्टिक बिछाकर भी काम चलाते हैं। उनको पुलिस कभी भी अपनी दुकान हटाने को कह देती है। उनके पास कोई सुरक्षा नहीं होती। कई ऐसी भी जगहें हैं जहाँ ठेले वालों को घुसने ही नहीं दिया जाता। ठेले वाले जो चीजें बेचते हैं, वे अक्सर घर पर उनके परिवार वाले बनाते हैं। परिवार वाले चीजों को खरीद कर, साफ करके, छांट करके बेचने के लिए तैयार करते हैं। उदाहरण के लिए जो सड़कों पर खाना या नाश्ता बेचते हैं, वो ज्यादातर घर पर ही बनाया जाता है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है। उस चित्र के नीचे लिखा है, अक्सर शहर में काम करके आजीविका चलाने वाले कामगारों को मजबूरन सड़कों पर ही रहना पड़ता है। चित्र में ऐसी जगह दिख रही है जहाँ दिन के वक्त Kaamgaar अपना सामान रख जाते हैं और रात में वहीं खाना बनाते हैं। अहमदाबाद शहर के एक सर्वेक्षण में पाया गया कि काम करने वालों में से 12% लोग सड़कों पर काम कर रहे थे। पृष्ठ बानवे। हमारे देश के शहरी इलाकों में लगभग एक करोड़ लोग फुटपाथ और ठेलों पर सामान बेचते हैं। अभी हाल फिलहाल तक गलियों और फुटपाथ पर इस काम को यातायात और पैदल चलने वाले लोगों के लिए एक रुकावट की तरह देखा जाता था। लेकिन कई संस्थाओं के प्रयास से अब इसको सभी के लिए उपयोगी और आजीविका कमाने के अधिकार के रूप में देखा जा रहा है। सरकार भी उस कानून को बदलने पर विचार कर रही है जिससे उन पर प्रतिबंध लगा हुआ था। कानून में बदलाव आने से उनके पास काम करने की जगह होगी और यातायात एवं लोगों का आवागमन भी सहज रूप से हो पाएगा। ऐसा सुझाव है कि शहरों में कुछ इलाके फुटपाथ और ठेलों पर सामान बेचने वालों के लिए तय कर दिए जाएँ। ये भी सुझाव है कि उन्हें खुले रूप से आने जाने की अनुमति हो और वे लोग उन समितियों में रखे जाएँ जो इन मुद्दों पर निर्णय लेती हैं।
बाजार में। जब हम बाजार पहुंची तो दुकानें अभी खुलनी शुरू ही हुई थीं, लेकिन त्योहार के कारण वहां बहुत भीड़ हो चुकी थी। वहां मिठाई, खिलौने, कपड़े, चप्पल, बर्तन, बिजली के सामान इत्यादि की दुकानों की कतार पर कतार थी। एक कोने में दांतों के डॉक्टर का क्लिनिक था। मेरी मौसेरी बहन ने उनसे पहले से ही समय ले रखा था। हम वहां पहले पहुंच गईं जिससे हमारी बारी न चली जाए। हमें थोड़ी देर एक कमरे में इंतजार करना पड़ा। डॉक्टर ने उसके दांतों का परीक्षण किया और दांत का छेद भरवाने के लिए अगले दिन आने को कहा। वो बहुत डर गई थी क्योंकि उसने सोचा कि एक तो अपना दांत खराब होने दिया और ऊपर से इतना दर्द सहन करना पड़ेगा। डॉक्टर के यहां से हम सिले हुए कपड़ों के एक शोरूम पर गईं क्योंकि मैं कुछ सिले सिलाए कपड़े खरीदना चाहती थी। इस शोरूम की तीन मंजिलें थीं और हर मंजिल पर अलग तरीके के कपड़े थे। हम तीसरी मंजिल पर पहुंची जहां लड़कियों के कपड़े रखे हुए थे। इस पृष्ठ पर नीचे एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में एक महिला प्लास्टिक की कुछ प्लेटें हाथ में लिए हुए उन्हें प्रदर्शित कर रही है। ये चित्र क्रॉकरी की एक दुकान का है। बड़ी दुकान में हरप्रीत। पहले मेरे पापा और चाचा एक छोटी सी दुकान पर काम करते थे। इतवार को और त्योहारों के समय मैं और मेरी मां उनकी मदद करते थे। मैंने कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद वहां काम करना शुरू किया। अब मेरी पत्नी वंदना और मैं ये शोरूम चलाते हैं। पृष्ठ
तिरानवे।
वंदना। हमने कुछ साल पहले ये शोरूम खोला। मैं एक ड्रेस डिजाइनर हूं। मैंने तरह तरह के फैशन के कपड़े बनाने की पढ़ाई की है, लेकिन आजकल लोग कपड़े सिलवाने की जगह सिले सिलाए यानी रेडीमेड कपड़े खरीदना पसंद करते हैं। इसलिए मेरा ध्यान इस बात पर ज्यादा रहता है कि कैसे इन रेडीमेड कपड़ों को आकर्षक रूप से सजा कर रखा जाए।
हम अपने शोरूम के लिए अलग अलग जगहों से सामान खरीदते हैं। ज्यादातर माल मुंबई, अहमदाबाद, लुधियाना और त्रिपुर से आता है। कुछ सामान दिल्ली के पास के शहरों जैसे गुड़गांव और नोएडा से भी आता है। कुछ कपड़े हम विदेशों से भी मंगवाते हैं। इस शोरूम को सही रूप से चलाने के लिए हमें कई चीजें करनी पड़ती हैं। हम विभिन्न अखबारों में, सिनेमा हॉल में, टेलीविजन व रेडियो चैनल पर विज्ञापन देते हैं। अभी तो ये शोरूम किराए पर है, पर हम इसे जल्द ही खरीद लेंगे। जब से ये बाजार आसपास रहने वाले लोगों के लिए मुख्य बाजार बन गया है, तब से हमारा व्यापार बहुत बढ़ गया है। हमने एक कार खरीद ली है और पास की सोसाइटी में एक फ्लैट भी ले लिया है। हरप्रीत और वंदना की तरह कई लोग हैं जिनके पास शहर के बाजारों में अपनी दुकानें हैं। ये दुकानें छोटी बड़ी हैं और लोग अलग-अलग चीजें बेचते हैं। ज्यादातर व्यापारी अपनी दुकान या व्यापार खुद संभालते हैं। वे किसी दूसरे की नौकरी नहीं करते, लेकिन वे खुद कई लोगों को मैनेजर या सहायक की तरह नौकरी पर रखते हैं। ये पक्की दुकानें होती हैं जिनके पास नगर निगम से व्यापार करने के लिए लाइसेंस होता है। नगर निगम ये निश्चित करता है कि सप्ताह में कौन से दिन बाजार बंद रहेगा। उदाहरण के लिए इस बाजार में दुकानें बुधवार को बंद रहती हैं। इस बाजार में छोटे-छोटे दफ्तर और अन्य दुकानें भी हैं जो बैंक, कुरियर इत्यादि की सेवाएँ देती हैं। इस पृष्ठ पर ऊपर के बक्से में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। वंदना और हरप्रीत ने एक बड़ी दुकान क्यों शुरू की? उनको ये दुकान चलाने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है? एक बड़ी दुकान के मालिक से बात कीजिए और पता लगाइए कि वे अपने काम की योजना कैसे बनाते हैं। क्या पिछले 20 सालों में उनके काम में कोई बदलाव आया है? जो बाजार में सामान बेचते हैं और जो सड़कों पर सामान बेचते हैं, उनमें क्या अंतर है? Factory में मैं अपने एक कपड़े पर जरी का काम करवाना चाहती थी जो मुझे एक खास मौके पर पहनना था। मेरी बहन ने कहा कि वो निर्मला को जानती हैं जो एक कपड़े सिलने की Factory में काम करती है। पृष्ठ चौरानवे।
निर्मला के पड़ोसी जरी और कढ़ाई का काम करते हैं। हमने बस पकड़ी और Factory की तरफ़ चल पड़ी। बस खचाखच भरी हुई थी। हर स्टॉप पर लोग चढ़ते ही जा रहे थे और कोई भी उतरने का नाम नहीं ले रहा था। अपनी जगह बनाने के लिए लोग एक दूसरे को धक्का दे रहे थे। मेरी बहन ने मुझे एक कोने पर खड़ा कर दिया ताकि भीड़ में हमारा भुरता ना बन जाए। मुझे हैरानी हो रही थी कि लोग रोज ऐसे कैसे सफ़र करते हैं। जैसे ही बस Factory के पास पहुँची, लोग उतरने लगे। हम भी एक मोड़ पर उतर गई। आह, जान में जान आई। मोड़ पर बड़े सारे लोग समूहों में बाड़ों पर बैठे हुए थे। कुछ टिक कर खड़े हुए थे। उन्हें देखकर लग रहा था कि वे शायद किसी का इंतज़ार कर रहे थे। कुछ लोग स्कूटरों पर सवार उनसे बात कर रहे थे और रेट को लेकर मोल तोल कर रहे थे। मेरी बहन ने समझाया कि ये Labour- Chowk कहलाता है। ये दिहाड़ी पर काम करने वाले Mazdoor और मिस्त्री हैं। कुछ जहाँ भवन बन रहे होते हैं, वहाँ मजदूरी करते हैं। कुछ बोझा ढोते हैं और ट्रकों से सामान उतारते हैं। कुछ लोग टेलीफोन की लाइन और पानी की पाइप के लिए खुदाई का काम भी करते हैं, लेकिन इन्हें हमेशा काम नहीं मिलता। ऐसे हज़ारों अनियमित Mazdoor शहर में हैं। हम Factory में घुसे तो हमने पाया कि वहाँ अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग विभाग थे। उनमें ऐसा लग रहा था कि लोगों की कभी ना खत्म होने वाली पंक्तियाँ थीं। जहाँ कपड़े सिले जा रहे थे, उस विभाग में हमने देखा कि लोग छोटे से कमरे में मशीनों पर काम कर रहे थे। एक एक व्यक्ति एक एक सिलाई की मशीन पर लगा हुआ था और हर कमरे में ऐसी बहुत सारी मशीनें थीं। जो कपड़े तैयार हो रहे थे, वे कमरे में एक तरफ़ तह करके लगाए जा रहे थे। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें ज़मीन पर कुछ Mazdoor अपने सामान के साथ बैठे हैं। इस चित्र के नीचे लिखा है, Labour- Chowk पर दिहाड़ी Mazdoor अपने औजारों के साथ बैठकर लोगों का इंतजार करते हैं। लोग उन्हें काम करवाने के लिए वहीं से ले जाते हैं। पृष्ठ पिचानवे। इस पृष्ठ पर दाईं ओर ऊपर एक Factory का दृश्य दिखाया गया है, जिसमें स्वचालित सिलाई की मशीनों पर कुछ महिलाएँ कपड़े सिलते हुए दिखाई गई हैं। हमने निर्मला को ऐसी ही एक जगह पर पाया। वो मेरी बहन से मिलकर बहुत खुश हुई और उसने वादा किया कि मेरे कपड़ों पर जरी का काम करवा देगी। निर्मला कपड़े निर्यात करने वाली एक कंपनी में Darji का काम करती है। जिस Factory में वो काम करती है, वहाँ अमेरिका, इंग्लैंड, जर्मनी और नीदरलैंड जैसे देशों के लोगों के लिए गर्मी के कपड़े सिले जाते हैं। दिसंबर से अप्रैल तक निर्मला पर काम का बोझ बहुत ज़्यादा रहता है। अक्सर वो नौ बजे सुबह काम शुरू करती है और रात दस बजे तक ही काम निपट पाता है। कई बार और भी देर हो जाती है। वो हफ़्ते में छह दिन काम करती है। जब काम जल्दी का होता है तो उन्हें इतवार को भी काम पर जाना पड़ता है। निर्मला को रोज आठ घंटे काम करने के 280 रुपए मिलते हैं और अतिरिक्त सौ रुपए देर तक काम करने का मिलता है। जून तक काम खत्म हो जाता है तो Factory वाले इन दर्जियों की संख्या घटा देते हैं। निर्मला को भी निकाल दिया जाएगा। हर साल करीब तीन से चार महीने के लिए उसके पास काम नहीं रहता है। निर्मला की तरह ज़्यादातर कारीगर अनियमित रूप से काम में लगे हुए हैं। मतलब उनको काम पर तभी आना होता है जब मालिक को ज़रूरत होती है। उनको Rozgar तभी मिलता है जब मालिक को बहुत सारा काम मिल जाता है या फिर खास मौसमों में काम मिलता है। साल के बचे हुए समय में उन्हें दूसरा काम ढूंढना पड़ता है। निर्मला की तरह की नौकरियाँ स्थायी नहीं होती।
अगर कारीगर अपनी तनख्वाह या परिस्थितियों के बारे में शिकायत करते हैं तो उन्हें निकाल दिया जाता है। Naukri की कोई सुरक्षा नहीं होती और अगर कोई बुरा व्यवहार करे तो उनके बचाव के लिए कुछ नहीं होता। उनसे बहुत लंबे समय तक रोज काम करने की उम्मीद भी रखी जाती है। उदाहरण के लिए बिजली से चलने वाले करघों की यानी पावर लूम Factory में Mazdoor दिन और रात की पालियों में बारह बारह घंटे तक काम करते हैं। उन्हें आठ घंटों से ज़्यादा काम करने की मजदूरी अलग से नहीं मिलती। पृष्ठ छियानवे। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर के बक्से में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। आपको क्या लगता है कि फैक्ट्रियाँ या छोटे कारखाने मजदूरों को अनियमित रूप से काम पर क्यों रखते हैं? निर्मला जैसे मजदूरों की काम करने की परिस्थितियों का निम्न के आधार पर विवरण दीजिए। काम के घंटे, कमाई, काम करने की जगह व सुविधाएँ, साल भर में Rozgar के दिनों की संख्या। क्या आप ये मानेंगे कि दूसरों के घरों में काम करने वाली महिलाएँ भी अनियमित मजदूरों की श्रेणी में आती हैं? क्यों? एक ऐसी Kaamgaar महिला के दिन भर के काम का विवरण दीजिए। दफ्तर में मेरी मौसी सुधा विपणन प्रबंधक यानी मार्केटिंग मैनेजर हैं। उन्होंने हमें शाम साढ़े पाँच बजे से पहले अपने दफ्तर पहुँचने को कहा। हमने सोचा कि देर न हो जाए, इसीलिए ऑटो रिक्शा ले लिया, जिसने हमें बिल्कुल समय पर पहुँचा दिया। उनका दफ्तर ऐसी जगह पर था जहाँ चारों तरफ़ बड़ी बड़ी इमारतें थीं। उनमें से सैकड़ों लोग बाहर आ रहे थे। कुछ कार पार्किंग की तरफ़ बढ़ रहे थे और कुछ बसों की पंक्तियों की तरफ़। मौसी एक बिस्कुट बनाने वाली कंपनी में मैनेजर का काम करती हैं। बिस्कुट शहर के बाहर एक Factory में बनाए जाते हैं। मौसी पचास विक्रेताओं यानी सेल्समैन के काम का निरीक्षण करती हैं, जो शहर के विभिन्न भागों में आते जाते हैं। ये लोग दुकानदारों से बड़े बड़े ऑर्डर लेते हैं और उनसे भुगतान इकट्ठा करते हैं। काम को सुचारू रूप से चलाने के लिए मौसी ने शहर को छह भागों में बांट दिया है और वे हर हफ़्ते एक भाग के विक्रेताओं से मिलती हैं। वे उनकी प्रगति रपट देखती हैं और उनकी समस्याओं पर चर्चा करती हैं।
उनको पूरे Shehar में बिक्री की योजना बनानी होती है और अक्सर देर रात तक काम करना पड़ता है। उन्हें काम के सिलसिले में यात्राएँ भी करनी पड़ती हैं। मौसी को नियमित तनख्वाह मिलती है और वो बिस्कुट कंपनी की स्थायी कर्मचारी हैं। वे ये उम्मीद रख सकती हैं कि उनकी Naukri लंबे समय तक चलेगी। स्थायी कर्मचारी होने के कारण उनको ये फ़ायदे भी मिलते हैं। बुढ़ापे के लिए बचत। उनकी तनख्वाह का एक भाग भविष्य निधि में सरकार के पास डाल दिया जाता है। इस बचत पर ब्याज भी मिलता है। Naukri से सेवानिवृत्त होने पर यह पैसा मिल जाता है। छुट्टियाँ। इतवार और राष्ट्रीय त्योहारों के लिए छुट्टी मिलती है। उनको वार्षिक छुट्टी के रूप में भी कुछ दिन मिलते हैं। परिवार के लिए Chikitsa की सुविधाएँ। कंपनी एक सीमा तक कर्मचारी और उनके परिवारजनों के इलाज का खर्च उठाती है। अगर तबीयत खराब हो जाए तो कर्मचारी को बीमारी के दौरान छुट्टी मिलती है। पृष्ठ सत्तानवे। इस पृष्ठ पर ऊपर एक कॉल सेंटर का दृश्य दिखाया गया है। इस चित्र के नीचे लिखा है, महानगरों में कॉल सेंटरों में काम करना Rozgar का एक नया क्षेत्र है। उपभोक्ता टीवी, फ्रिज जैसे सामानों को खरीदते हैं, बैंक और फ़ोन जैसी सेवाओं का उपयोग करते हैं। कॉल सेंटर एक केंद्रीकृत दफ्तर है, जहाँ एक ही जगह से उपभोक्ताओं की समस्याओं और उनसे जुड़े सवालों से संबंधित जानकारी दी जाती है। कॉल सेंटर प्रायः हॉलनुमा कमरों में चलाए जाते हैं। उनमें अलग-अलग खाने बने रहते हैं। वहाँ कंप्यूटर, टेलीफोन, हेडफोन और स्पीकर लगे रहते हैं। भारत इस क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया है। यहाँ न केवल भारतीय कंपनियाँ, बल्कि विदेशी कंपनियाँ भी अपने कॉल सेंटर खोलती हैं। विदेशी कंपनियों के आकर्षण का कारण है कि यहाँ अंग्रेज़ी बोलने वाले लोग आसानी से और कम वेतन पर मिल जाते हैं।
शहर में ऐसे कई कर्मचारी होते हैं जो दफ्तरों, फैक्ट्रियों और सरकारी विभागों में काम करते हैं, जहाँ उन्हें नियमित और स्थायी कर्मचारी की तरह Rozgar मिलता है। वे लगातार उसी दफ्तर या Factory में काम पर जाते हैं। उनका काम भी तय होता है। उनको हर महीने तनख्वाह मिलती है। अगर Factory में काम कम हो तो भी उन्हें अनियमित रूप से काम करने वाले मजदूरों की तरह निकाला नहीं जाता। आखिर दिन खत्म हुआ और हम मौसी की कार में थकी मांदी बैठ गईं। लेकिन आज बहुत मज़ा आया। मैंने सोचा कि कितना अच्छा है कि शहर में इतने सारे लोग इतनी तरह का काम करते हैं। वे कभी एक दूसरे से मिलते भी नहीं, मगर उनका काम उन्हें बांधता है और शहरी जीवन को बनाए रखता है। पृष्ठ अट्ठानवे। अभ्यास एक। नीचे Labour- Chowk पर आने वाले मजदूरों की ज़िंदगी का विवरण दिया गया है। इसे पढ़िए और आपस में चर्चा कीजिए कि Labour- Chowk पर आने वाले मजदूरों के जीवन की क्या स्थिति है। Labour- Chowk पर जो Mazdoor रहते हैं, उनमें से ज़्यादातर अपने रहने की स्थायी व्यवस्था नहीं कर पाते और इसलिए वे चौक के पास फुटपाथ पर सोते हैं या फिर पास के रात्रि विश्राम गृह यानी Ren Basera में रहते हैं। इसे नगर निगम चलाता है और इसमें छह रुपया एक बिस्तर का प्रतिदिन किराया देना पड़ता है। सामान की सुरक्षा का कोई इंतज़ाम न रहने के कारण वे वहाँ के चाय या पान बीड़ी वालों की दुकानों को बैंक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। उनके पास वे पैसा जमा करते हैं और उनसे उधार भी लेते हैं। वे अपने औजारों को रात में उनके पास हिफाजत के लिए छोड़ देते हैं। दुकानदार मजदूरों के सामान की सुरक्षा के साथ ज़रूरत पड़ने पर उन्हें कर्ज भी देते हैं। स्रोत हिंदू ऑनलाइन, अमन सेठी। दो, निम्नलिखित तालिका को पूरा कीजिए और उनका काम किस तरह से अलग है इसका वर्णन कीजिए।
यहाँ एक रेखा से एक बक्सा बनाया गया है और उस बक्से के बीच में इन शीर्षकों के नाम से अलग से बक्से बनाए गए हैं। नाम, काम की जगह, आय, काम की सुरक्षा, सुविधाएँ, स्वयं का काम या Rozgar. इन शीर्षकों के संदर्भ में आप इन नामों के आगे जो रिक्त स्थान दिए गए हैं उन्हें भरें। बच्चू मांझी, काम की जगह रिक्त स्थान, आय सौ रुपए प्रतिदिन, काम की सुरक्षा रिक्त स्थान, सुविधाएँ रिक्त स्थान, स्वयं का काम या Rozgar रिक्त स्थान। हरप्रीत और वंदना, काम की जगह रिक्त स्थान, आय रिक्त स्थान भरें, काम की सुरक्षा रिक्त स्थान भरें, सुविधाएँ रिक्त स्थान भरें, स्वयं का काम या Rozgar स्वयं का काम। निर्मला, काम की जगह रिक्त स्थान भरें, आय रिक्त स्थान भरें, काम की सुरक्षा कोई सुरक्षा नहीं, सुविधाएँ रिक्त स्थान भरें, स्वयं का काम या Rozgar रिक्त स्थान भरें। सुधा, काम की जगह कंपनी, आय तीस हजार रुपए प्रति माह, काम की सुरक्षा रिक्त स्थान भरें, सुविधाएँ रिक्त स्थान भरें, स्वयं का काम या Rozgar रिक्त स्थान भरें। पृष्ठ निन्यानवे। तीन। एक स्थायी और नियमित नौकरी अनियमित काम से किस तरह अलग है? चार। सुधा को अपने वेतन के अलावा और कौन से लाभ मिलते हैं? पांच। नीचे दी गई तालिका में अपने परिचित बाजार की दुकानों या दफ्तरों के नाम भरें कि वे किस प्रकार की चीजें या सेवाएँ मुहैया कराते हैं। यहां बक्से में ऊपर दो शीर्षक दिए गए हैं। पहला, दुकानों या दफ्तरों के नाम। दूसरा, चीजों, सेवाओं के प्रकार। इन दोनों के नीचे पीले रंग के बक्से दिए गए हैं, जिनमें रिक्त स्थान है, उन्हें आप भरें। इसी के साथ नौ अध्यायों की इस पुस्तक का नौवां अध्याय यहाँ समाप्त हुआ। वाचन बाबला कोछड़, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.